प्रमाणाभास या अयथार्थ ज्ञान। ज्ञान यथार्थ और अयथार्थ के भेद से दो प्रकार का होता है। यथार्थ ज्ञान को प्रमाण कहते हैं और अयथार्थ ज्ञान को प्रमाणाभास कहते हैं। अयथार्थ ज्ञान के तीन भेद हैं, संशय, विपर्यय और अनध्यवसाय। पहला संशय। संशय को परिभाषित करते हुए भिक्षु न्याय कर्णिका में लिखा गया, अनिर्णायी विकल्प संशय। निर्णय शून्य ज्ञान का नाम संशय है। जिस ज्ञान में कोई निश्चय नहीं हो पाता, वह संशय कहलाता है। जैसे यह गौ है या गवय, अर्थात नील गाय। संशय वहाँ होता है जहाँ वस्तु तो एक होती है, पर हमें उसमें दो धर्मों का ज्ञान होता है। गाय और गवय के उदाहरण में वहाँ या तो गाय होगी या गवय, अर्थात नील गाय। दोनों में से कोई एक वस्तु होगी, पर जब हमें उस एक चीज़ को देखकर दो धर्मों का ज्ञान हो और हम यह निर्णय न कर पाए कि दोनों में से वास्तव में वस्तु क्या है तो वह अनिर्णीत अवस्था ही संशय कहलाती है। किंतु जहाँ एक ही वस्तु में दो धर्म पाए जाते हों और वहाँ यदि हमें उस एक वस्तु में दो धर्मों का ज्ञान हो रहा हो तो वह संशय नहीं है। जैसे पदार्थ नित्य भी है और अनित्य भी है। जैन दर्शन के अनुसार प्रत्येक पदार्थ अपेक्षा भेद से नित्य भी होता है और अनित्य भी होता है। अतः नित्य और अनित्य इन दो विकल्पों में निर्णायकता होने के कारण यह संशय नहीं है। संशय एक दोलायमान अवस्था है, इसमें किसी निर्णय पर नहीं पहुँचा जाता है। दूसरा, विपर्यय। विपर्यय को परिभाषित करते हुए भिक्षु न्याय कर्णिका में कहा, अतत्वे तत्ताध्यवसायो विपर्ययः। विपर्यय अर्थात विपरीत ज्ञान। हमारे ज्ञान में जो वस्तु प्रतीत हो रही है वह वास्तव में न हो, उससे विपरीत हो, वहाँ विपर्यय होता है। जैसे अंधकार में रस्सी को देखकर उसमें सर्प का निर्णय कर लेना विपर्यय है, अथवा चलती हुई ट्रेन में बैठा हुआ व्यक्ति यह निर्णय कर ले कि वृक्ष चल रहे हैं, मैं स्थिर हूँ, तो यह भी विपर्यय है, क्योंकि वृक्ष तो स्थिर रहते हैं, पर चलती हुई ट्रेन में वे हमें चलते हुए प्रतीत होते हैं, अतः यह भी विपर्यय का उदाहरण है।
संशय और विपर्य में मूल अंतर यही है कि संशय में हम किसी निर्णय पर नहीं पहुँचते, जबकि विपर्य में हम निर्णय पर पहुँच जाते हैं, पर हमारा निर्णय सही न होकर गलत होता है। तीसरा, अनध्यवसाय। अनध्यवसाय को परिभाषित करते हुए भिक्षु न्याय कर्णिका में लिखा गया है, आभास मात्र मनध्यवसाय। वस्तु का आभास मात्र होना अनध्यवसाय है। अनध्यवसाय में अन्यथा ग्रहण नहीं होता, इसलिए इसे विपर्य नहीं कहा जा सकता और वस्तु का विशेष स्पर्श न होने के कारण इसे संशय भी नहीं कहा जा सकता। इसमें विषय का स्पर्श मात्र होता है, उसका नामोल्लेख नहीं होता, निर्णय तक नहीं पहुँचता, अतः इसे अयथार्थ ज्ञान की कोटि में रखा गया है। संशय, विपर्यय और अनध्यवसाय, ये तीनों अयथार्थ ज्ञान हैं, अतः अप्रमाण है। एक रस्सी के बारे में चार व्यक्तियों के ज्ञान के चार रूप हैं। पहला, यह रस्सी है, यह यथार्थ ज्ञान है। दूसरा, यह सांप है, यह विपर्यय ज्ञान है। तीसरा, यह रस्सी है या सांप है, संशयात्मक ज्ञान है। चौथा, रस्सी को देखकर भी पता नहीं चलता कि यह क्या है, अनध्यवसाय ज्ञान है। इस प्रकार के विवेचन से हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि जैन परंपरा में यथार्थ ज्ञान को प्रमाण माना है और उसे स्व पर व्यवसायात्मक अर्थात स्व पर का निर्णय करने वाला कहा गया है।